नमस्कार दर्शकों, मेरे प्रिय बच्चों, सबसे पहले नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप लोगों की डिमांड रही है बहुत समय से कि मैम इंग्लिश में टेंस स्टार्ट कीजिए, ठीक है। और सबसे ज़्यादा कमेंट्स आए हैं इसमें, दो तीन बार ये कमेंट्स कर चुके हैं, जिनका नाम है आदर्श यादव। बेटा मैंने टेंस स्टार्ट कर दिए हैं और मैं टेंस को ऐसे नहीं पढ़ाऊँगी, मैं हर चीज़ को समझाऊँगी, आपको डीप बताऊँगी कि इसमें ऐसा क्यों है। और ये सिर्फ ओवरव्यू है, आप ओवरव्यू को समझिए, उसी के आधार पर आप जान जाएँगे कि टेंस के वीडियो हमको कैसे प्रोवाइड होंगे। ओके, ये मैं आपको बिल्कुल फंडामेंटल से क्लियर कहूँगी, करूँगी कि सबसे पहले आपको बताना चाहती हूँ कि ये टेंस क्या है। बोलते हैं कि टेंस क्या है, इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, शायद ही आपको कहीं पर ढूँढने से मिले। टेंस में हम क्या चीज़ सीखते हैं, देखिए सभी अक्सर हमने देखा कि बुक्स में भी देखा कि जहाँ पर ता है, ती है, ते है, वहाँ पर क्या होता है, प्रेजेंट टेंस होता है। पढ़ते हैं ना हम लोग, आप कमेंट कीजिए, ठीक। लेकिन मैं ये नहीं बताऊंगी कि इसमें ता है, ती है, ते है तो ये प्रेजेंट है। लेकिन आप लोगों से मैं एक बात पूछती हूँ मेरे डियर स्टूडेंट्स, क्या आपने कभी ध्यान दिया है, जैसे हम कहते हैं मेरी मदर घर पर है, प्रेजेंट में है, ठीक है, लेकिन इसमें तो ता है नहीं आया, ता है, लेकिन टेंस की जो रिक्वायरमेंट होती है वो क्या है, ता है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट है या सिंपल प्रेजेंट है हम बोलते हैं। और स्कूल में भी बच्चों को लिमिटेड सिखाया जाता है कि ता है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, नहीं, बिल्कुल रॉन्ग है, ठीक। और दूसरी चीज़, सबसे पहले टेंस के बारे में ये जानना ज़रूरी है कि जो क्रिया होती है, जिसको हम इंग्लिश में वर्ब बोलते हैं, ठीक, ये वर्ब बोलते हैं, इसका समय क्या है, ये हमको टेंस बता बताता है। जिसमें क्रिया के साथ समय नहीं होता है ना, जिसमें वर्ब के साथ समय नहीं होता है, वहाँ पर टेंस होता ही नहीं है। आप किसी भी बुक में ढूंढ लीजिए, ठीक। और आप ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर क्रिया के साथ समय होगा, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे वो पास्ट हो, चाहे वो फ्यूचर हो, इसीलिए हमारा वो सेंटेंस टेंस का बनेगा, राइट। इतना समझ में आ गया। देखिए अब मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक। अब एग्जाम्पल को बिल्कुल ध्यान से देखिए। Rahul is quite fond of reading books.
मैंने क्या कहा, लेकिन इसका अर्थ होता है कि राहुल जो है बुक्स रीड करने का शौकीन है, यानी बुक्स को पढ़ने, पढ़ने का शौकीन है। लेकिन मैंने यहाँ पर क्या किया, फॉन्ड ऑफ लगाया, ठीक है, जो एक फ्रेज है। कई सेंटेंसेज हमें ऐसे भी बनाने पड़ते हैं, ठीक। Every night he reads for at least twenty minute before going to bed, इतना ही लिया मैंने आप लोगों को समझाने के लिए। Rahul is quite fond of reading books. Every night he reads for at least twenty minutes before going to bed. अब देखो रीड्स है ना, वर्ब कर हो रही है, यहाँ पर क्रिया हो रही है, लेकिन कहाँ हो रही है, किस समय हो रही है, समय भी दिया है एवरी नाइट, रात के समय में दिया हुआ है समय, इसीलिए ये क्या है, रोज रात को राहुल क्या करता है, कम से कम बीस मिनट पढ़ाई करता है। अब ता है आ गया ना बच्चों, आया ना, ये क्या हो गया, सिंपल प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट, जिसको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट भी कहते हैं। अब इंडेफिनिट कैसे हो गया बोलेंगे आप, इंडेफिनिट वो ऐसे हो गया, there is not any particular time given here, that's why. यहाँ पर राहुल एवरी नाइट में तो पढ़ता है, लेकिन नाइट कब से हो जाती है, कब से कब का टाइम नाइट का होता है, उसमें एट ओ क्लॉक भी नहीं दिया है, नाइन ओ क्लॉक भी नहीं दिया है, कुछ टाइम फिक्स नहीं है, that's why it is simple present या प्रेजेंट इंडेफिनिट। यहाँ तक आ गया समझ में। अब मैं पहले ही बता चुकी हूँ आपको कि TENSE में वर्ब के साथ टाइम होता है। अगर टाइम नहीं हो तो उस सेंटेंस को क्या कहते हैं? अगर वर्ब के साथ टाइम नहीं हो, जैसे हम कहते हैं कि, आ, राम अपनी क्लास में था, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये हेल्पिंग वर्ब है, ठीक। जो मैं बोल रही हूँ कि इसको ये TENSE क्यों नहीं है, ये TENSE इसलिए नहीं है क्यों इसके साथ जो है मैंने क्या लिखा है, TENSE वर्ब के साथ टाइम होता है, लेकिन इसमें कहीं पर भी आपको टाइम दिख रहा है। अब ये सेंटेंस क्या होगा हमारा, कहीं पर आजकल ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं, आजकल बहुत, अ, कंपटीशन का समय हो गया है, इसलिए ये क्वेश्चन की आशा मत करना मेरे प्रिय बच्चों कि अगर आएगा वज आएगा तो इसके साथ आईएनजी आएगा, तो सीधे प्रेजेंट पास्ट कंटिन्यूअस का हो जाता है। लेकिन जब आ गया what type of sentence is this, एक तो आएगा आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस, दूसरा आएगा पास्ट कंटिन्यूअस। अब एक ऑप्शन उसमें रहता है कि सिंपल सेंटेंस या नथिंग एबव।
ठीक है, अब आपने क्या कर, करना है कि इसको आइडेंटिफाई करना है कि जब हम TENSE की बात करते हैं, सिंपल प्रेजेंट या पास्ट कंटिन्यूअस की बात करते हैं, तो वॉज के साथ आईएनजी ज़रूर होगा उसमें, वर्ब के साथ जो है उसका, जैसे मैं बोलती हूँ Ram was Ram was reading a book, ठीक है, तो क्या हो गया, क्या हो गया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया। ठीक है, क्या कर रहा है राम, क्या कर रहा है, ये हेल्पिंग वर्ब हो गई, वाज वह हेल्पिंग वर्ब हो गई, और रीडिंग अ बुक, रीडिंग क्या करना क्या हो गई, उसकी क्रिया हो गई, मेन वर्ब हो गई। ठीक, आई बात समझ में। अब देखिए, अब TENSE को मैं ऐसे एक डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि TENSE क्या है, मैंने बता दिया TENSE ये हैं। अब सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है how many types of TENSE, तो बच्चे क्या करते हैं, there are present indefinite tense, present continuous tense. No, these are part of present tense, not main types of verb, sorry tense. TENSE एक होता है और इसके पार्ट्स जो होते हैं तीन होते हैं, और इसके जो हम सब डिवाइड करते हैं इसके पार्ट्स फोर होते हैं। यानी हम सीधे सीधे कहेंगे there are three types of tense. ठीक है, जो हमें प्रेजेंट की बातें बताएगा वो प्रेजेंट हो जा हो जाएगा, जो पास्ट की बातें बताएगा वो पास्ट हो जाएगा, जो फ्यूचर की बातें बताएगा वो फ्यूचर हो जाएगा। अब इसके जो नियम ग्रामेटिकल रूल्स के साथ साथ मैं आपको कंपैरिजन भी कराऊँगी, और बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए, मैं आपको परफेक्ट बना दूँगी TENSE में। आप देखते ही जिस दिन हमारा TENSE का टॉपिक फिनिश हो जाएगा मैं आपको इंडिकेशन दे दूँगी, आप अब परफेक्ट हो चुके हैं और आपको एक वर्कशीट दी जाएगी और उसमें आपकी नंबरिंग होगी। देखिए अब आगे चलते हैं। TENSE मैंने बताया, tense there are three types of tense, present, past and future, यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अब these are parts of present tense, past tense and future tense. Okay, जैसे हम इसको इंडेफिनिट को प्रेजेंट के साथ यूज करेंगे तो प्रेजेंट इंडेफिनिट हो जाएगा, अगर पास्ट के साथ यूज करेंगे तो पास्ट इंडेफिनिट हो जाएगा, फ्यूचर के साथ यूज करेंगे तो फ्यूचर इंडेफिनिट हो जाएगा। ऐसे present continuous, past continuous, future continuous, present perfect, past perfect, future perfect. Okay, okay, now third one present, यहाँ पर आएगा present, sorry present perfect continuous, लिखने में मिस्टेक हो गई, प्रेजेंट प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। ऐसे ही present perfect continuous, past perfect continuous and future perfect continuous. ये सिंपल सा आप लोगों के लिए ओवरव्यू था। मैं एक एक TENSE यहाँ से उठा करके आपको समझाऊंगी, पूरा समझाऊंगी कि कैसे ये प्रेजेंट है और इसका प्रेजेंट है तो क्यों है, प्रेजेंट नहीं है तो क्यों नहीं है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत।